ओ मधुबन वाले बाबा, ओ मीठे प्यारे बाबा, तूने प्यार जो दिया है भला कैसे भुलाएं।
ओम शांति। आज का विषय है अलौकिक बाप की अलौकिक छाप। मैं, मेरा नाम मदन लाल शर्मा, जयपुर से बोल रहा हूँ। अलौकिक छाप बाबा की ऐसी लगी है जो हमेशा ही बाबा हमारा साथी बन गया। शुरुआत में मैं कलकत्ता गया था सन बावन में, और वहाँ जाने के बाद भी मैंने वहीं पर M com L L B पढ़ाई भी की और बिजनेस भी शुरू किया सिल्वर स्टॉक बनियान का। तो मेरा बनियान का काम भी ठीक चल रहा था और वैसे वो बिजनेस भी ठीक चल रहा था, लेकिन मेरे को ये इच्छा हुई कि आध्यात्मिकता में कुछ मैंने रुचि ली, विवेकानंद वगैरह का स्टडी किया और उसमें मुझे ये लगा कि परमात्मा को उन्हें किसको याद करें, इसी खोज में था। वैसे मेरा जीवन अच्छी तरह से ही चल रहा था, खुशी से था, ऐसा कोई परेशानी नहीं थी, लेकिन मेरी एक खोज थी कि कैसे मैं किसको याद करूं। उसी सिलसिले में वहाँ कलकत्ते में तीवड़े वाला धर्मशाला में पहली एग्जीबिशन लगी हुई थी, तो मुझे किसी ने देखने के लिए कहा, तो मैं वहाँ गया एग्जीबिशन में। तो लास्ट दिन था, उस दिन तो मैं ज़्यादा नहीं देख सका, लेकिन उन बहनों के व्यवहार से मुझे लगा कि यहाँ कुछ विशेषता है। फिर कुछ दिन के बाद में बड़ी सोच के बाद में मैं जाऊँ नहीं जाऊँ, लेकिन एक दिन सेंटर में चला गया और वहाँ पर काफ़ी डिस्कशन भी हुआ और ये कहते थे परमात्मा आया हुआ है, मैं कहता हूँ परमात्मा खुद ही है, ये था। लेकिन इसके बाद में डिस्कशन के बाद में निर्वैर भाई भी वहाँ था, निर्वैर भाई से बात हुई तो मैंने पूछा कि भाई आपका उद्देश्य क्या, कैसे याद करें, परमात्मा कौन है क्या? तो उन्होंने मुझे एक बात बताई कि परमात्मा बिंदी है और बिंदी रूप में आप हैं, बिंदी रूप में याद करना है। तो मुझे वो हिट कर गया कि वास्तव में ये सूक्ष्म में सूक्ष्म है और उसको याद करने से ही प्राप्ति होगी। तो और इसके बाद में और भी बहुत सी बातें देखी कि बहनों का जीवन देखा, पवित्रता वाली बात हुई, तो पवित्रता के ऊपर भी मेरा ये था कि बिना पवित्रता के, बिना त्याग तपस्या के जीवन में प्राप्ति नहीं हो सकती है। तो ये वहाँ की बहनों का देखा, दादी निर्मल शांता थी, संतरी दादी थी और कई भाई बहनें थी, उनके जीवन का भी देखा और बाबा का स्थिति सुना।
तो मेरे को लगा कि यहाँ तो वास्तव में बहुत बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन से हो रहा है। तो मेरा इंटरेस्ट काफ़ी बढ़ गया और वहाँ रेगुलर स्टूडेंट भी बन गया था वहाँ का जाने आने के लिए। फिर मुझे लगा कि चलो बाबा से मिलें, जो जिसके द्वारा इतना बड़ा कर्तव्य हो रहा है, उससे मिलने की मेरी तीव्र इच्छा हुई। तो वहाँ पहले कहते थे कि दो साल के पहले आप नहीं जा सकते हो, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि हमने बाबा से परमिशन ले ली है, आप जा सकते हो। फिर वहाँ के पार्टी के साथ भी मैं बाबा से मिलने के लिए मधुबन गया। मधुबनी में आप जा, जाते ही देखा कि बाबा से मिलने के लिए, वैसे तो बाला ट्रेवलिंग में थकान तो होती ही है, तो बाबा से बाबा के कम्युनिटी हॉल में वहाँ मिलने के लिए गए। बाबा जैसे गेट में आया, ऐसा लग रहा था कोई जैसे एक पावरफुल है, ज्वाला रूप ऐसा लग रहा था बाबा का। और बाबा साकार में नीचे ही ऐसे बैठ गया था और मैं भी नीचे बैठा हुआ था। बाबा ने गोद में लिया और ऐसा लगा कि जैसे मैं इस दुनिया में नहीं हूँ, अच्छा अनुभव कराया। और बाबा को देखा कि एक धोती कुर्ते में था कि उसके पहले मुझे ऐसा अनुभव हुआ था, एक सन्यासी के लिए मैं जाता रहता था सन्यासियों के लिए, एक जगह मुझे जाना पड़ा तो वहाँ कहा कि लाइन लगाओ, फिर उसमें लाइन लगाई, फिर पैसा दिया, फिर धो पाँव पड़े और फिर नंबर आया। यहाँ मैंने देखा कि बाबा के पास में कोई नहीं है, सिंपल धोती कुर्ते में और कोई मिल लो, कितना फ़र्क था। तो वो इसके बाद में तो मैं वहाँ पर बाबा के पास में रहा। बाबा ने कहा कि बच्चे तुम्हारा घर है। बाबा ने मेरे को रोज़ दिखाने के लिए भाई क्या क्या है क्या नहीं है, और रहने का भी व्यवस्था बाबा ने, साकार बाबा ने बड़ी अच्छी की हर तरह से। मुझे ऐसा लगा कि बाबा मुझे बहुत चाहता है। उससे व्यवस्था से ऐसा देखा कि मेरा इतना जैसे कर रहा बाबा, तो बाबा और बाबा के प्रति मेरा भाव हमेशा ही वहीं से बनता रहा। फिर बाबा ने पूछा, कभी बैठते थे, बाबा ने पूछा कि क्या खाना खाते हो प्योर घी का? तो मैंने कहा बाबा हम तो प्योर घी खाते हैं। बाबा ने फिर भोली दादी को कहा कि इनके लिए प्योर घी का खाना बनाओ। तो भोली दादी ने जब तक बाबा रहा प्योर घी का खाना बना के खिलाती रही। बाबा के अव्यक्त होने के बाद में मैंने भोली दीदी से कहा बाबा माफ़ करो मैं सब कुछ खाता हूँ। फिर रहा यानी बाबा का हर काम में ऐसा था कि जैसे हम एक परिवार में रह रहे, वहाँ ऐसा लगा कि जैसे मैं कोई आश्रम में नहीं है, आश्रम भी है और साथ साथ में परिवार की पूरी भाषणा थी। और बाबा ने से मेरे को काफ़ी जैसे मैं ऊपर से उतर रहा था, हवाई महल में रखा था, बाबा नीचे खड़ा था। बाबा कहता गुड मॉर्निंग बच्चे। मैंने कहा बाबा नीचे खड़ा है, मेरे को गुड मॉर्निंग कर रहा है, कितना निरंकारी है बाबा को। मेरे को बहुत अच्छा लगा इस बात को। तो बाबा के साथ रहने से बाबा कभी अपने हाथ से खिलाते थे, कभी वो शहद की और की रोटी बाबा बच्चे अपने हाथ से खिलाते थे। बाबा साथ में बैठते थे, झूले में झूलो, बैडमिंटन खेलो, और सुबह सुबह बाबा एक क्लास करो, बाबा से क्लास करना कितना बड़ा काम था। नाइट में क्लास करो, घूमो फिरो। तो बाबा का मतलब एक तरह से मेरा ऐसा संबंध हो गया था, बाबा मेरे लिए सब कुछ है। और एक मैं कहता हूँ बाबा जादूगर था बहुत बड़ा। उनके साथ रहने से जैसे कि मेरे पे जादू लग गया कि तो मेरा ब्रेन वॉश हो गया। और मुझे मैंने निश्चय कर लिया था वहीं पर, एक हफ्ता रहा था कि मुझे इस रास्ते पे चलना है और ये दृढ़ निश्चय कर लिया था। तो फिर मैंने बाबा ने मेरे को भी लिटरेचर वगैरह दिया और फिर मैं, मैं जयपुर जयपुर रहता हूँ परमानेंट, तो जयपुर भी आ गया। इसके बाद में मैं बाबा के पास जाता रहता था हमेशा ही और बाबा कोई न कोई हर दो तीन महीने के बाद में जाता था। बाबा से इतना अट्रैक्शन था मेरा, इतना लगाव था कि बस बाबा ही मेरा सब कुछ है। हालांकि बुद्धि से मैंने बाबा को समर्पण था कर दिया था कि बाबा जो करेगा वो ठीक है और उस रास्ते चल रहा है। हालांकि मैं तो फैमिली वाला था, बच्चे थे, सब कुछ था, लेकिन मैंने देखा कि बाबा जो कर रहा है उसके हिसाब से चल रहा है। त्याग तपस्या के बगैर जीवन प्राप्ति नहीं हो सकती है, पवित्रता के बगैर भी है। यानी बाबा की जो सीमत है उसमें भी चलना है और छोड़ना भी नहीं है। मेरे को कभी ये दिमाग में नहीं आया कि ये मैं पलायन कर दूँ, मैं छोड़ छाड़ के यहाँ आ जाऊँ, कुछ नहीं। मैंने कहा परिवार में भी रहना है, बिजनेस भी करना है और बाबा के साथ में भी। तो बाबा ने सभी में सफल सफलता दे दी हिसाब से। बाबा का तो हर काम में जब गए एक दफ़ा बाबा ने कहा धोती दी मेरे को, वो धोती इतनी छोटी थी, उसमें कंट्रोल का आइटम था, उससे छोटी धोती कोई नहीं पहन सकता है। मैं भी पहनता था धोती। तो मैंने कहा बाबा का देखो इकोनॉमी में कितना बड़ा पार्ट था बाबा का। बाबा का तो ऐसे वाले आप चल रहे हैं हाथ में, बाबा ने हाथ में हाथ दिया, ऐसा लगा जैसे कोई तूफान है बाबा के। हाँ तो ऑर्डिनरी में धोती कुर्ते में, लेकिन वो हाथ में हाथ देना ही जैसे एक ऐसा था, आओ बच्चे आओ बच्चे कह कर चल रहा। बाबा का बच्चा कहना एक जादू का काम था। आओ बच्चे आओ बच्चे, पता नहीं ऐसे कहता था जैसे क्या कमाल कर दिया। तो इसलिए उसमें नौछार हो जाता था, जैसे ऐसे बाबा के शब्द निकलते थे हिसाब से। तो बाबा ने तो हर तरह से मतलब निभाने की कोशिश की हमारे साथ में। और बाबा को क्या था, भारती बहन हमारे साथ गई थी, तो भारती बहन को फिर बाबा ने कहा कि मेरा असली वारिस आया है। वास्तव में बाबा ने मेरे को असली वारिस बना दिया और इतना बड़ा काम भी करवाया यज्ञ में भी। ये तो बाबा का कमाल था कि उस समय का असली वारिस आया। तो बाबा ने वही बाबा के सहारे से ही सारा काम साकार बाबा के हिसाब से ही सारा हुआ। ऐसे करते करते मतलब मैं बाबा के पास हर दो तीन महीने के बाद में कोई भी काम से बिजनेस के हिसाब से मेरा ऑल इंडिया टूर होता रहता था। गया जोधपुर गया, चलो बाबा के पास हुआ आते हैं। लास्ट में मैं बाबा के पास था, बाबा को अव्यक्त होने के दस पंद्रह दिन पहले। और बाबा ने मेरे को लास्ट में जो सियाफ किया था, मुझे बच्चे विश्व का कल्याण करना है, वो सीन मेरे दिमाग में डेली रहता है और मुझे इंस्पायर करता रहता है कि मुझे विश्व का कल्याण करना है। और उसी कारण से मैं समझता हूँ बाबा ने भी मेरे को विश्व पटल पे रख दिया, क्योंकि सारे इंडिया में तो मेरा कनेक्शन है ही, ईस्टर्न जोन में भी है, साउथ में भी है, सब जगह कनेक्शन है और वर्ल्ड में भी घुमा दिया बाबा ने। जैसे बाबा मेरे को ये कह करके विश्व की सेवा खुद भी कर रहा है और मेरे से भी कर रहा है, साधना के हिसाब से भी ऐसा कर रहा है बाबा कि सारे विश्व को सकाश देना है। तो साकार बाबा का जो डायरेक्शन था हर तरह से वो बहुत बड़ा बाबा ने एक दफ़ा मेरे को पत्र लिखा, मेरे को बुलाया बाबा ने बच्चे, तो मैं तो बाबा का पत्र आते ही दूसरे दिन चला गया। तो चंद्रमणि दादी खड़ी थी गेट पे, तो बाबा ने कहा था कि बच्चा दौड़ के आएगा। तो मैं देखता हूँ बाबा ने पहले तो कहा बारिश खैर, बाबा ने कहा दौड़ के आएगा। बाबा का मेरे पर कितना विश्वास था, और बाबा ने फिर विश्वास इसलिए भी था कि कोई किसी के पास पैसा पड़ा हुआ था, बाबा ने कहा बच्चे पैसा लगा देना। तो मैं देखता हूँ देखो बाबा कितना विश्वास करता है तरह से, और मेरा तो बाबा के विश्वास था ही था। तो इसलिए बाबा के साथ में तो फिर रुक्मणी को भी ले गए हम, और रुक, क्योंकि पहले रुक्मणी देखती है भाई क्या हो रहा है, लेडीज़ को तो थोड़ा सा रह, रहता है हिसाब किताब, मतलब मेरे युगल का, तो वो सोचती थी पता नहीं किस लाइन में क्या है। तो फिर बाबा के पास में ले गई वहाँ पर, तो बाबा को देख करके उसको भी बहुत खुशी हुई, और बाबा ने भी उसको खूब बहलाया हिसाब। जैसे बाबा ने कहा कि साड़ी पहनती है बच्चे, अच्छी साड़ी पहनती है, और बाबा ने क्या था कि वो हमारी बेटी थोड़ी बड़ी थी, उसका ड्रेस बनवाई और फिर फ़ोटो खिंचवाई। बाबा वैसे फ़ोटो के लिए ना करता है जगह जगह, लेकिन हमारे लिए वो फ़ोटो खिंचवाई। वो फ़ोटो आज तक ऐसी काम आ रही है देख करके मेरे को हमेशा जैसे बैटरी चार्ज हो जाती है उससे। तो बाबा का तो हर काम जो है अपने अपने हिसाब से ही था। और उसको फिर रुक्मणी को कहा कि इसको कश्मीर घुमाया। अरे बाबा हम ही कश्मीर नहीं घूमे, बोलो इसको कश्मीर घुमाओ। फिर कहा कि चलो इसको अहमदाबाद बॉम्बे ले जाओ। फिर वहीं से हम अहमदाबाद गए, बॉम्बे गए, सब जगह गए। बॉम्बे रमेश भाई के यहाँ ठहरे, पूना में भी गए, दादी जानकी वहीं थी। तो ऐसे करने से उसको लगा कि भाई यहाँ परिवार के परिवार चलता है। अहमदाबाद में हंसू भाई के यहाँ ठहरे, वो भी परिवार वाला था। तो इसलिए बाबा का तो अलग अलग था, कैसे राजी करें। फिर उसको कहा कि कश्मीर, फिर कश्मीर भी हम गए, एक महीना रहे कश्मीर, और कश्मीर रहना बड़ा अच्छा लगा वहाँ पर, साधना के हिसाब से भी घूमने के हिसाब से भी। तो बाबा का तो ये मतलब था कि अपने खाओ पियो मौज उड़ाओ दुनिया में, इस तरह से कोई रिस्ट्रिक्शन ऐसे नहीं था। लेकिन जहाँ तक बाबा की श्रीमत का है, श्रीमत की पालना में हमने कभी कोताही नहीं की। मैंने जब से शुरू से आया हूँ, खान पीन तो एक दिन एक दिन एक दिन से बंद कर दिया था शुरू से ही, लेकिन इसके बाद में पवित्रता पर और में हमने फिर समझौता नहीं किया। मैं सत्यता पर समझौता नहीं किया, जैसे बाबा कहता है चलना ही चलना है, पुरुषार्थ पूरा किया और उसका रिजल्ट भी अच्छा रहा कि मेरे को हर तरह से सफलता दी बाबा ने। बा, बाबा खान पीन का भी पूरा ध्यान रखता था। जैसे रुक्मणी रम गए तो हमारे साथ बाबा बैठ करके आम खिलाता खिलाया। आम बहुत से आए थे उस समय, बाबा आम काटता था, ऊपर का छिलका रुक्मणी को और गुठली मेरे को देता था कि बच्चे तुम खाओ, ऐसे मतलब हंसी मजाक भी करता था और बाबा खिलाने का पूरा ध्यान रखता था बाबा का। भाषण तो रुक्मणी भाषण कर रही थी एक दफा, वहाँ बोला अनुभव सुना रही थी, तो बाबा गेट पे खड़ा खड़ा अनुभव सुना उसका रुक्मणी का। तो बाबा ऐसे हर एक को उत्साह उमंग के देता था। फिर जगदीश भाई हमारा जो पार्टनर था, एक तो हमारे युगल तो आई गई ज्ञान में, जगदीश भाई का भी हमारा पार्टनर कलकत्ते में था, शुरू से बचपन का साथी, उसको ज्ञान के लिए भी तैयार किया था। तो पहले वो तैयार हो गया, वो भी गया, फिर वहाँ बाबा से मिला और अच्छे उसको मतलब अनुभव हुआ। और बाबा हम दोनों ने, जगदीश और हमने मिलके बाबा की बहुत बड़ी सेवा की कलकत्ते में, जयपुर में और में, और बिजनेस के हिसाब से हमारा साथी था, इसलिए इधर हमारे रुक्मणी साथ हो गई युगल, उधर वो हो गया, तो न मेरे घर में परेशानी थी न बिजनेस में परेशानी थी। तो जैसे बाबा ने सेवा के लिए हमको तीनों ही हम जाते थे, रुक्मणी और जगदीश और बाबा के पास मिलने और कहीं भी प्रोग्राम में जाते थे। तो बाबा ने ऐसे परिवार को भी अच्छा बना दिया और बिजनेस को भी पूरा ध्यान रखा हिसाब से। एक दफ़ा ती, तीन भाई बहने, तीन चार हम गए, मैं, जगदीश और शंकर। तो बाबा ने क्या किया, खूब टोली खिलाया, खूब सेवा करी और चार पाँच दिन रहे थे वहाँ पर। बाबा खुद इंटरेस्ट लेता था, वह टोली भेजो और भेजो, ऐसे मतलब बड़ा एक स्नेह से बाबा करता था। ज्ञान का तो बाबा था ही सारा, तो इसलिए बाबा ने मेरे को लास्ट में बाबा से मिला मैं, तो झोंपड़ी में बैठे हुए थे हम कुर्सी पे एक दूसरे के सामने। तो बाबा ने वैसे मैंने कहा बाबा ये ऐसा है ऐसा है, तो बाबा ने कहा बच्चे यूँ होता है, तो मेरे को जैसे हल्का कर दिया। उस समय ऐसा लगा जैसे बाबा न्यारा प्यारा है, बात भी कर रहा है, सुन भी रहा है, जवाब भी दे रहा है, लेकिन जैसे अलग है। और उसका अनुभव मैंने कलकत्ते में जाके सुना है कि बाबा अब ऐसा लग रहा है जैसे दुनिया में नहीं हो, रहते हुए नहीं है। और दो चार दिन के बाद बाबा व्यक्त हो गया। जैसे बाबा ने पहले से भी एक इशारा दे दिया कि मेरी क्या पोजीशन है, और बाबा ने करके दिखाया। साकार बाबा ने मेरे को इतनी बैटरी चार्ज की है, बार बार जाता था हर एक दो तीन महीने के बाद में, तो मैं देखता हूँ वो बैटरी ऐसी चार्ज की है जो आज आज तक वो बैटरी मेरी चार्ज है, कभी डिस्चार्ज नहीं होती है। और इसके बाद में अव्यक्त बाबा दान ने मैंने खूब पालना की और तो पालना की, तो इससे मैं समझता हूँ बाबा मेरा साथी बन गया परमानेंट। चार साल के जो अनुभव हुआ साथ रहा, और चार साल का ऐसा अनुभव कराया बाबा ने जो बाबा मेरा हमेशा साथी बन करके मेरे को हर फील्ड में आगे बढ़ाया, मेरे बिजनेस में भी, चाहे परिवार में भी, चाहे साधना में भी। तो बाबा ने मेरे को बहुत अच्छा अनुभव कराया। कि कितना भाग्यशाली हूँ, शब्दों में वर्णन करना मुश्किल है। चार साल का साथ साथ सारी जिंदगी देता रहा बाबा मेरे को, और सफलता की ऊंचाई पर ले गया और ले जा रहा मेरे को। साकार बाबा और ज्ञान का प्रैक्टिकल में प्रतिरूप था। एक ही उदाहरण है जिसने धर्म और ज्ञान को पूर्ण रूप से धारण करके सभी बच्चों को सामने रखा। कितनी नम्रता, कितना उमंग उत्साह, क्या कमाल का जीवन था। बाबा के तीन शब्द याद रखो, मनसा में निराकारी, वाचा में निरंकारी और कर्मणा में निर्विकारी। और ये बाबा ने करके बताया सामने कैसे बाबा मैं एक को याद करना है, सुख देना सुख लेना है कर्मों के हिसाब से भी, और वाचा में तो निरंकारी था बाबा, हर एक बच्चे बच्चे कह कर पुकारता था। तो इन तीन शब्दों का जो बाबा ने कहा है, अगर उसकी धारणा बाबा ने करके दिखाई और हमें भी ऐसे करनी है। आदि से लेकर अंत तक का बाप का विशेष चरित्र देखा कि हर बात में सदा यही कहा कि बाबा करा रहा है, मैं पर का अभाव, बाबा करा रहा है, अविद्या थी मैं पर की बाबा में। उस और बाबा तो उस उम्र में जब सीधा बैठता था, 92 की उम्र में बाबा एकदम स्टेट बैठता था। देखो कितना हेल्थ के हिसाब से बाबा ने कितनी साधना की है। फिर हिम्मत का पहला कदम बाबा का।
समर्पण था, दूसरा एकदम सहनशीलता, हिम्मत का आप देखो, बाबा ने ऐसी हिम्मत कोई कर नहीं सकता जिसने सारा कुछ समर्पण कर दिया, अपने बच्चों को नहीं दिया, किसी को नहीं दिया, और बाबा ने कर दिया। कितना बड़ा समर्पण था, बहुत बड़ा त्याग था। ये त्याग मेरे को तो बहुत प्रभावित करता है कि हम जिंदगी में क्या करें, वो एक तरह से इंस्पायर करता रहता है। सहनशीलता का बाबा ने कितना ऊंचा पाठ बजाया, कितना सहन किया, जो खास उनके थे उन्हीं से गालियाँ खाई, क्या क्या किया, कितने और दी। और यहाँ मैं समझूँ माउंट आबू में आकर के ठंड में वो रहना करना बाबा के हिसाब से, तो सहनशीलता की बाबा की बहुत अच्छी थी। ये मेरे को बहुत प्रभावित करता है कि देखो बाबा ने कितना त्याग किया। आज भी मैं कोई देखता हूँ बाबा ने कितना त्याग किया, हमने क्या किया, तो उसके कारण से मेरे को हमेशा रहता है। सच्चे दिल पर साहेब राजी, Brahma Baba सच्चे दिल साफ दिल के इस कलयुग के वातावरण में सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। इसलिए परमात्मा बाप भी कुर्बान हो गया बाबा के ऊपर, साथी बन गया, विश्व का मालिक बना दिया। यह है बाबा की कमाल। तीन बातें याद रखो बाबा की, तीन बातें: पवित्रता, सत्यता और दिव्यता। बाबा के जीवन में पवित्रता का, सत्यता भी पवित्रता के बगैर नहीं, पवित्रता के बगैर सत्यता नहीं। तो बाबा ने तो पवित्रता का, सत्यता का, आप देखो सत्य के ऊपर पक्का था कि बाबा ऐसा जो नहीं, लोग हेरा फेरी कर देते हैं, बाबा कहता है चतुराई करते हैं, लेकिन वो फायदा नहीं होता। लेकिन बाबा ने चतुराई नहीं की। बाबा को कहा कि आप पवित्रता के ऊपर थोड़ा कम बोलो, ये बोलो, बाबा ने कहा नहीं, वो पूरा अडिग रहा पवित्रता पर। और दिव्यता तो बाबा में थी, देव, देव, दिव्य गुणों के द्वारा बात करना और करना, तो बाबा ने प्रैक्टिकल में करके देखा है अपने जीवन में। ये बाबा का उदाहरण अपने आप ही काम करता है नहीं हिसाब से। और कैसे फॉलो करें, अब मैंने ये सोचा कि बाबा को हम कैसे फॉलो करें। मैं मानता हूँ कि अनुभव करता हूँ कि साकार बाबा से मेरा जन्म जन्मांतर का संबंध है, मुझे ऐसा लगता है। लौकिक में भी देखें तो मैंने बहुत कम बाबा से, अगर लौकिक के हिसाब से भी देखूँ तो बाबा को मैंने फॉलो किया कि बाबा को हम भी कलकत्ता गए, बाबा भी कलकत्ता गए, बाबा के बच्चे कितने, और बाबा गांव का रहने वाला, मैं भी ग्रामीण का। तो मैंने समझा ज्ञान में भी सच मैं बाबा को फॉलो कर रहा हूँ, और ज्ञान में तो बाबा को पूरा बना ही दिया हिसाब से। बाबा से मिलकर जैसे कि बुद्धि से पूर्ण रूप से समर्पण हो गया था। मिलने के बाद में मेरा बुद्धि बिल्कुल बाबा के साथ लग गया था, कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। हालांकि यज्ञ में भी कई कई समस्याएं आई, पर मेरे निश्चय में कभी कमी नहीं आई। ये भगवान का कार्य, ये हमेशा रहा कि कार्य किसी व्यक्ति का नहीं, भगवान का कार्य है। एक, एक गृहस्थी, आप देखो मैं एक गृहस्थी हूँ, एक गृहस्थी चौंतीस साल की मेरी उम्र, छोटे छोटे छह बच्चे मेरे, बिजनेस का भी शुरुआत, और उस कठिन रास्ते पर चलना, बाबा के त्याग, तपस्या व सेवा की पर्सनैलिटी अपने आप प्रेरणा देती रही कि मुझे इस रास्ते चलना है। बाबा हमेशा साथ रहा। बाबा की सिंप्लिसिटी, व्यवहार, नम्रता, हल्कापन, उनके कमाल के जीवन को प्रैक्टिकल स्वरूप में देखकर नतमस्तक हो जाता था, कुछ करने की शक्ति मिलती थी।
बाबा की देख करके लगता था न कि कमाल बाबा का, और वो शक्ति बाबा जैसे दे रहा है हिसाब से। साकार बाबा के साथ बिताए चार साल, आज जीवन भर बाबा के साथ का अनुभव कर रहा हूँ। ये मैं कितना बड़ा भाग्यशाली हूँ जो बाबा अभी मेरा साथ दे रहा है। इतना बड़ा भाग्य किसका होगा? तो बाबा ने मेरे को हर तरह से सफल बनाया। बाबा ने बैलेंसिंग का पार्ट पक्का करवाया। बैलेंसिंग से ब्लेसिंग मिलेगी ना आपको। तो मेरे लिए ब्लेसिंग बैलेंसिंग इसलिए दरकार थी कि मैं पलायनवाद में विश्वास नहीं करता था कि मैं छोड़कर सरेंडर हो जाऊं। मुझे बिजनेस भी चलाना था, परिवार भी चलाना था और शुरुआत भी थी मेरी। तो बाबा ने कहा बैलेंसिंग में ऐसा किया, बाबा का ऐसा कोई वरदान मिला जो परिवार में भी उदाहरण रूप से सफल बनाया। ऐसा नहीं, खूब अच्छा सफल बनाया। बिजनेस में भी एक उदाहरण रूप में मुझे सफल बनाया और यज्ञ में तो बाबा ने जो किया बहुत बड़ा भाग्य बनाया मेरे को। तो इसलिए बाबा को पूरा साथ ही साथ है। बाबा का हिम्मत का पहला कदम समर्पण था, वह दूसरा कदम सहनशीलता। यही जीवन में सब कुछ प्राप्ति का साधन है। इसके बगैर समर्पणता और साधना के बगैर नहीं प्राप्ति हो सकती है। ये बहुत ही कमाल का जीवन है और बाबा ने कमाल का जीवन बनाया। इन्हीं शब्दों में मुझे भी बहुत कुछ करने की प्रेरणा आई और बाबा ने बहुत कुछ करवा भी दिया। सोचना, कथनी करना सब एक समान। शिक्षा सब परमात्मा की है। पवित्र बनो, योगी बनो, त्यागी बनो, तपस्वी बनो, ये कैसे गृहस्थ में संभव है? लेकिन ब्रह्मा ने करके बताया, इसलिए हम भी कर सकते हैं और हमने भी किया, कराया बाबा ने। ऐसा लगता है कि जैसे बाप दादा साकार रूप में साथी है, वरदान से पालना कर रहा है। जब तक ब्रह्मा की तरह सब कुछ त्याग तपस्या नहीं होगी तब तक प्राप्ति नहीं होगी। जितना त्याग तपस्या ब्रह्मा के समान करेंगे उतनी प्राप्ति होगी। खाली कहने से कि नहीं कि हम ऐसा कर रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं। मैं कहता हूँ योग भी तभी लगेगा जब आप त्यागी तपस्वी जीवन में होंगे, कुछ करेंगे तन मन धन का हिसाब से, जैसे बाबा ने करके बताया। ब्रह्मा बाप मैं करणहार हूँ, करावनहार बाबा, ये पाठ पक्का था। करावनहार बाबा है हमारा। कोई भी सेवा का चांस मिलता है तो मैं, मेरे को कोई भी चांस मिलता है सेवा का, बाबा का, जैसे कोई मकान का हुआ और कोई हुआ, तन मन धन सेवा में, तो मैं हमेशा कहता ये काम पहले करना है, मेरा लौकिक काम बाद का, पहले काम बाबा का। बाबा मेरा भाग्य बना रहा है, Brahma Baba ही मेरे आदर्श रहा है। सब कुछ बाबा करता है और मेरा भाग्य बना रहा है। देखो भाव करता बाबा है, नाम मेरा है, काम बाबा का है। मैंने तो कुछ नहीं किया, मैं अनुभव करता हूँ, मैंने कुछ नहीं किया, सब बाबा ने करवाया इतना बड़ा काम, इतना कठिन मार्ग और उस पर चलना है, ये सब साकार के साथ के अनुभव से संभव हुआ है।
जब बुद्धि योग बाप के साथ है तो सब, सब कुछ सफल करवा लेता है। अगर बुद्धि योग हमारा बाबा के साथ है तो सारा काम बाबा कर लेता है। पवित्रता की फाउंडेशन, असंभव को संभव करना, आध्यात्मिकता की सारी ऊंचाइयों को धारण कर फिर सामने रखकर ये अद्वितीय कार्य सोच से भी परे है। इतना करना बाबा का पवित्रता के ऊपर, धारणा के ऊपर। साकार कर्म में ब्रह्मा बाप को फॉलो करो, ये बाबा ने कहा साकार कर्म में ब्रह्मा बाप को फॉलो करो, ऐश्वर्य बनने में निराकार बाप को फॉलो करो। किसी के भी प्रभाव में नहीं आओ, किसी के भी प्रभाव में नहीं आओ। देखो बाबा कहता है किसी के भी प्रभाव में नहीं आओ, चाहे कोई महारथी भी हो, बाबा कहता है। ऐसा नहीं सोचो हम महारथियों के भी ऐसे देखा ना, लेकिन महारथी भी कुछ मिक्स करता है तो उस समय महारथी नहीं है, उस समय उस पर ग्रहचारी है। तो ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव है कि वास्तव में बाबा के अलावा वो जगह कुछ न कुछ, क्योंकि कर्मों का हिसाब किताब हर आत्मा के साथ में है, तो कहीं न कहीं ग्रहचारी होती है, और ऐसा मेरा अनुभव है सबसे। लेकिन एक बाबा ही मैंने देखा कि वो एकदम कुछ भी नहीं कह सकते, बाबा के लिए सब कुछ समर्पण। अब बाबा ने कैसे मेरा भाग्य बनाया आप देखो। मैं इस जीवन में बहुत ही सौभाग्यशाली हूँ जिनको परमात्मा बाप और प्रजापिता Brahma Baba मिले, दोनों मिले ना। आप ने मेरा बहुत बड़ा भाग्य बना दिया। इस जीवन में कितना अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करना, भविष्य का तो किसकी तो बात छोड़ो, लेकिन अभी बाबा ने कितना अतीन्द्रिय सुख बनाया, मैं समझता हूँ कितनी मौज बनाई है मैंने सारे जीवन में। इतना बड़ा बेहद का परिवार, साकार बाबा का, बाबा की 4 साल पालना, अव्यक्त बाप दादा की 50 वर्ष की पालना, दीदी दादियों की पालना, सारी महान आत्माओं से मिलना, जितनी भी सृष्टि, तो मैं समझता हूँ ऐसे टाइम पर आया पे कि करीब करीब सभी महान आत्माओं से मेरा अच्छा मुलाकात हो गई है। आशीर्वाद, उनसे आशीर्वाद, दुआएं प्राप्त करना, ये तो बहुत बड़ा भाग्य का काम है जो इतना काम मिला मेरे को। ये सब बेहद में मान लिया, मैंने वैसे भी देखा तो मेरी सेवा में बेहद, जैसे कलकत्ता में सेवा करता था या साउथ में करता, वहाँ भी मान लिया कलकत्ता में सेवा हुई, वहाँ भी हुई। तो मैं ये मानता हूँ कि आत्माओं का काम है सेंटर खोलना या सेवा करना। मेरा ये नहीं रहता भाव ये मेरा सेंटर है वो फलाना सेंटर है, नहीं, सब बाबा के सेंटर है, सब बाबा के बच्चे हैं। तो ये भाव हमेशा ही बेहद में रहा, हद में नहीं रहा। वैसे भी उनके हद में नहीं रखा ना, कलकत्ता सेवा में भी रहा, साउथ में भी रहा, जयपुर में भी रहा, दिल्ली में भी। तो बाबा ने हद से बेहद में रख करके वो बहुत बड़ी सेवा कर दी हिसाब से, क्योंकि जिसका साथी हो भगवान उसको क्या रोकेगी आंधी और तूफान। तो इतना बड़ा सब कुछ बाबा ने जैसे कर दिया। अच्छा, अपने तन द्वारा भी सेवा मैंने शुरू से जब से आया हूँ, मेरा रेगुलर स्टूडेंट रहा हूँ, क्लास मैंने रेगुलर की है, ये नहीं मैंने क्लाइम पर चाहे कलकत्ता हो चाहे हो, हमने जगदीश ने रुक्मणी ने जहाँ भी रहते थे क्लास रेगुलर करी। सेवा तन से भी सेवा के लिए कहीं भी जाना हो कहीं सेवा के लिए तो हमेशा तैयार रहता है। माउंट आबू में कोई मीटिंग होती है, शुरू से मीटिंग में मैं समझता हूँ एक साल मीटिंग में नहीं का शुरू से लेकर इतने वर्ष।
वो एनुअल मीटिंग में हमेशा मतलब पार्टिसिपेट करते थे हर जगह, बाद में भी जाना और ये भी जाना। अच्छा, इसके अलावा देखो बनियान द्वारा कितनी सेवा कराई मेरे को। बनियान बाबा का ही काम है जो बनियान का मेरे को बिजनेस दिया, और बनियान के द्वारा मैं समझता हूँ बाबा को और सब आत्माओं को पहनाई। और आज तक मैंने किसी से पैसा नहीं लिया है बगैर ऐसे ही। और कितना बड़ा भाग्य मैं समझता हूँ, बहुत बड़ा भाग्य बनाया है आज तक का बनियान के द्वारा भी बिजनेस ऐसा दिया बाबा ने। सेवा केंद्र के लिए भी मान लिया जैसे बनने का है, जैसे जयपुर में दो सेवा केंद्र का एक साथ उद्घाटन हुआ था, त्रिपुर में बहुत बड़ा भवन जैसे बाबा ने निमित्त करके बनाया, वहाँ सेवा खूब हो रही है, आठ हज़ार भाई बहनें होंगी। जबकि ईरोड और कोयम्बटूर बड़े शहर है, लेकिन उतनी नहीं जितनी वहाँ बाबा ने करवाई। कलकत्ते में बांगड़ एवेन्यू में है। ओम शांति भवन की जमीन का मेरे द्वारा सौदा हुआ था, बाबा ने काफ़ी निमित्त बना करके मेरी मेरा भाग्य बनाया था उसमें भी। तो यानी बाबा ने ऐसा था कि हर जगह कहीं न कहीं बाबा ने तन मन धन से भाग्य बनाया हिसाब से बाबा ने दिया, क्योंकि मेरा मैं देख समझता हूँ मेरे पास बनियान बेच के पैसा आया, पैसा फालतू का आया नहीं है, और उस अच्छे पैसा का बाबा ने मेरा का उपयोग भी अच्छा करा दिया। मेरे साथ में जगदीश पार्टनर था, उस, उसका भी था। और अभी तो लास्ट में देखो कि जयपुर में बहुत बड़ा बाबा ने भवन बना दिया, बाबा का एक काम था जो बना रहा है। तो हर जगह जैसे बाबा सेवा में तन मन धन से सेवा करा करके मेरा अच्छा भाग बना। शरीर के हिसाब से भी देखो तो वो तो एकदम शरीर बट्टा बैठ गया था। वो कैंसर जब हुआ तो डॉक्टर ने कहा था कि तुम उठ नहीं सकता, चल नहीं सकेगा। तो आज देखो कैंसर पाँच साल हो गया, कैंसर का भी मेरा ठीक हो गया, डेंगू चिकनगुनिया भी हुआ, और भी बीमारी हुआ। तो पता नहीं बाबा कैसे बदलाव करता है। और इस नाइन्टी की वन की उम्र में आज मैं ये फील कर रहा हूँ कि पहले से ठीक कर बाबा मेरे को यंग बना रहा है। ये बाबा की बहुत बड़ी करामात है साकार बाबा के साथ में रहने से। और बाबा जैसे कि एकदम साथी बना हुआ है बाप दादा, मेरे को योग में साधना में कोई दिक्कत नहीं होती है। जैसे एक बाबा को याद करने में याद ही है बाबा जैसे मेरे साथ पुरुषार्थ इतना बाबा करा रहा है। अभी बारह मेरे युगल भी चली गई तो बाबा ने कभी नहीं, मैं बस बाबा मेरा साथी है था, कभी ये नहीं बस सोचा है वो गई इतने साथ में हो गया, नहीं बाबा ने मेरे को कहा था हिम्मत, तो हिम्मत हमेशा रखा। और कभी मैं रोने का तो काम नहीं जिंदगी में। बाबा ने साधना में भी मेरे को अच्छा किया, बिंदु बन के बिंदु बाप को याद करना और उसका अच्छा अनुभव किया, कैसे बाबा के साथ में परम धाम में बैठ कर इस विश्व को सनलाइट देनी है, उसका बाबा अच्छा अनुभव करा रहा है। और सेवा के हिसाब से भी बिजनेस इंडस्ट्रीज में पहले मैं नेशनल कोऑर्डिनेटर था, अभी वाइस चेयरपर्सन हूँ। राजयोगा एजुकेशन जो रिसर्च फाउंडेशन है उसका मैं फाउंडर ट्रस्टी पहले से बनाया था, जबकि बाहर का कोई ट्रस्टी नहीं था उस समय, मैं उस, उस समय ट्रस्टी बना हुआ। सरेंडर नहीं लेके सरेंडर से कम पार्ट नहीं बजाया।
बाबा के, बाबा ने कहा था हमारे आई के बच्चे। बाबा ने सत्यता के साथ समझौता नहीं किया, इसी से मेरे जीवन में भी सत्यता की ओर दृढ़ता से चला। चाहे बिजनेस हो, परिवार हो, समाज हो, सत्यता के साथ स्वार्थवश कभी समझौता नहीं किया। इसलिए यज्ञ में भी सत्यता के कारण बहुत सहन करना पड़ा, लेकिन निश्चय में कभी कमी नहीं आई। साकार में बाबा ने सब सेवा की, वो अब अव्यक्त रूप से भी पूर्ण रूप से साथी बना हुआ है। चार साल में साकार की मुठ मेरे रग रग में भरी है। धर्म के लोग खाली बातें करते हैं, बाबा ने धर्म को संपूर्ण रूप से धारण करके बताया। कभी भी ख्याल भी नहीं आया कि मैं करता हूँ, सब कुछ बाबा कर रहा है, वह <clears throat> भाग्य बना रहा है। बाबा ने बिना चंदे से कितना बड़ा काम किया है। उस महान शक्ति के लिए कुछ कहना मेरे लिए असंभव है। कितनी प्राप्ति, कितना प्यार, कितना बच्चों पर कुर्बान, आओ बच्चे कहना बहुत बहुत बड़ा जादू था। तो ये तो अनुभव जो है ना, गुड़ जाने गुड़ की गोथरी जाने, बाबा हम कह नहीं सकते। साकार अव्यक्त बाप दादा, पूरा बेहद का ब्राह्मण परिवार कितनी मोह से आनंद से जीवन बिताया। ऐसा मजा दुनिया में कहीं नहीं है। भगवान का भगवान का शुक्रिया जो मुझे भा, भाग्य बनाने का चांस दिया और बना दिया, चांस भी दिया और बना भी दिया बाबा ने। आप सभी को भी बहुत बहुत धन्यवाद जो मुझे बोलने का मौका दिया, इसके लिए सबको बहुत बहुत धन्यवाद। खुशी।